बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ खेन दिया है गाप में और ये एक रांड इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बॉल सीदा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं ये इसी लिए अब पॉइंट पे फील्डर मौजूद बड़ीया टाइमिंग एक रन असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्लेबास दो रन का कॉल देते हुए बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन द विकेट्स जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं ये क्या लगता है आपको कितने चके मारेंगे इस ओवर में नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए अपनी पेस में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहां गेंदबास को बल्लेबास बहुत आसानी से उन्हें चौके चक्खे लगा रहे हैं सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फील्ड प्लेस्मेंट्स लगाए हैं आज यहां लाइन और लेंक्ट मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्स पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं यह इसलिए अब पॉइंट पे फील्डर मौजूद बदकिस्मत रहे हैं वहां बॉल सीधा फील्डर के हाथ में पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की यह है फास बोलर्स की इनोंने खुबसूरच शौड और चार रन गेन बास के चक्के छुडाते हुए बॉल सीधे बाउंडरी रेका के उस पार बल्ले से निकलते ही अपनी किसमत लिखवा गई थी यह गेन हवा में खेल दिया था खीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट बहुती निराश लग रहे हैं इनकी धीमी गटी की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है बहुती पसंद करते हैं उस दिशा में खेलना गलत लाइन और चार रण शॉट अलफास कमपड़ जाए इस शॉट का वरनन करने में ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है शॉट गेन बास के पूरे अकड को चकना चूर करती हुई